हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए, बहुत सुंदर सा प्लांट है, ये है सिंगोनियम का प्लांट। और आज मौसम भी बहुत ही अच्छा है, धूप है नहीं फ्रेंड, लेकिन हवाएँ बहुत तेज़ चल रही है। और जैसे बसंत ऋतु का जो हवा चलता है ना, पतझड़ वाला, उस टाइप से हवा चल रही है। और देखिए, अभी पतझड़ वाला नहीं है फ्रेंड, तो ऐसा कुछ नहीं है पत्ता झड़ने वाले, लेकिन हवाएँ चल रही है बहुत ही अच्छे से। तो चलिए, जिस प्लांट को, इस प्लांट को मैंने जिस पॉट में लगाया था उसको मैं दिखाती हूँ और कैसे ये रूट बाउंड हो गए हैं। तो रूट बाउंड प्लांट को कैसे आप रिपोर्ट कर सकते हैं नए तरीके से। तो फ्रेंड देखिए, सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ पॉट आपको। ये देखिए, इस पॉट में लगे हुए थे, ये आठ इंची का पॉट है और आठ इंची के पॉट में ही बहुत ही अच्छा क्वालिटी का पॉट था। और देखिए, अभी भी ये मुझे लगभग ये दो से तीन साल हो गए इस प्लांट को। ये मदर प्लांट है मेरा सिगोनियम का और बहुत सारे प्लांट मैंने इससे तैयार किए हैं। तो मदर प्लांट को ही मैं आज रिपोर्ट करने वाली हूँ, क्योंकि मदर प्लांट से कई प्लांट आप तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए, इस प्लांट को मैं ख़रीदी नहीं थी, मुझे किसी ने गिफ्ट दिया था। और इसी को देखिए, मैं कितने सारे कटिंग्स इससे लगा करके मैंने आ, कितने को आ, कई सारे लेके भी गए हैं मेरे से, कई सारे प्लांट को मैंने सेल कर दिया। देखिए, मिट्टी मेरी बन के, मैं मिट्टी बना ली हूँ, मिट्टी में मैंने डाल दिया है। ये इसकी जो पुरानी मिट्टी थी, सबसे पहले मैं प्लांट दिखाती हूँ, फिर मिट्टी दिखाऊंगी आपको। देखिए कैसे रूट बाउंड हो गए हैं। ये देखिए, ये रूट देखिए इसकी। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इसको यहाँ से ही कट कर दूँगी आधा। कट करने के बाद इसमें देखिए कितने सारे, देखिए कितने सारे प्लांट हैं इसमें, देख सकते हैं आप कैसे हैं अंदर से। जितने भी सारे सूखे सूखे पत्तियां हैं मैं उसको हटा दूंगी। और यहाँ से देखिए कितने सारे प्लांट को मैंने डिवाइड किया है, इस कितने सारे हटाते चले गई हूँ और लगाते चले गई हूँ प्लांट को। तो ये सारे देखिए, इसको सबको मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और क्लीन करने के बाद फिर इस प्लांट को मैं इस बड़े वाले बकेट है ना, इसमें एक मेरा प्लांट लगा हुआ है, आ, धतूरा का प्लांट लगा हुआ है, देखिए ऊपर मैं दिखा रही हूँ, और इसी में मैं लगाने वाली हूँ। तो इसके भी रूट्स देखिए, बहुत सारे मिट्टी यहाँ तक पूरे मिट्टी फिल किए हुए थे, तो मिट्टी को मैं इससे निकाली हूँ। और दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि इसमें मैं ये प्लांट मैं लगा दूँगी तो नहीं चलेंगे, चलेंगे क्योंकि पॉट की कमी है थोड़ा, इसके वजह से। और मिट्टी देखिए, मिट्टी में मैं मिलाई हूँ rice husk, cocopeat, sorry cocopeat नहीं है, वर्मी कंपोस्ट है, गोबर खाद, मिट्टी है, पुरानी मिट्टी है। और, और जो इसमें तो मिट्टी निकला ही नहीं, इस बकेट से जो मिट्टी निकला है वो मिट्टी है। थोड़ा सा इसमें मैंने दस छब्बीस छब्बीस डाला है, फंगीसाइड पाउडर डाला है इसमें, और नीम की खली डाला है बस, और थोड़ा सा भुंडस भुंडस डाली हूँ मैं इसमें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है वो। धीरे धीरे फर्टिलाइज़ करता है प्लांट को, धीरे धीरे पोषण देते रहता है प्लांट को। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको इस वाले आरी की हेल्प से इसको मैं ऐसे ही कट करूँगी फ्रेंड। देखिए ये यहाँ से ऐसे होगा नहीं, एक हाथ से कैमरा पकड़ना एक हाथ से लगाना नहीं होगा, तो मैं अपने बेटे की हेल्प से इसको कटवाती हूँ और आपको दिखाती हूँ। तो देख सकते हैं इस तरीके से मैं अच्छे से कैसे कट करी हूँ। बस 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 बस, थोड़ा ही थोड़ा ही, बस बस। और देखिए बस अब मैं इसी को क्या करूँगी फ्रेंड, लगा दूँगी इसमें। देखिए साइड साइड से इसके रूट्स जो हैं उसको मैं हटा दूँगी, जो साइड से फैले थे, बीच में तो थे ही नहीं, और आसानी से कट गया, देख सकते हैं आप। अब बस इसी को मैं इसमें डालूँगी फ्रेंड अच्छे से। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसमें डाला और उसके बाद अब मैं इससे क्या होगा ना कि ये बकेट जो खाली रहता था तो ये खाली नहीं रहेगा, आपको दिखा रही हूँ। यहाँ देखिए ये रूट बाउंड कैसे है, तो इसको बाद में मैं इसकी मिट्टी निकालूंगी। पहले जो मैं मिट्टी बनाई हूँ ये देखिए ऐसे करके निकालेंगे और इसको थोड़ा सा धूप लगा करके कंपोस्टिंग में डाल दूँगी ताकि ये भी कंपोस्ट बनके मिट्टी में तब्दील हो जाएंगे अच्छे से। तो चलिए इस मिट्टी को तो बाद में मैं हटाऊंगी, सबसे पहले जो इस ये वाली मिट्टी है इसको पहले फिल कर लेती हूँ, बकेट भर लेती हूँ। ये देखिए ये मिट्टी को मैं ऐसे देख सकते हैं आप, बहुत ही आसान तरीके से। और इसमें पानी के साथ भी डालूंगी फंगिसाइड। तो देखिए फ्रेंड एक स्टिक के जैसा इसमें रहता है और ये ऊपर में ऐसे फ्लावर खिलते हैं। ये धतूरा का प्लांट है जो कि मेरे महादेव पर मैं फ्लावर उनको चढ़ाती हूँ, उनके लिए स्पेशल मैं लगाई हूँ क्योंकि उनका ये फेवरेट प्लांट है, फेवरेट फ्लावर है, उनको बहुत ही अच्छा लगता है ये फ्लावर। तो हर पूजा में हेल्प मिलता है मुझे, इसलिए मैं कहाँ ढूंढने जाऊँगी अभी शहर में किसी के घर जाना अच्छा नहीं होता है, फूल लेने जाइएगा तो अजीब सा फील होता है, तो इसलिए मैं अपने घर पे ही लगा ली हूँ अच्छे से, तो कोई झंझट नहीं होता है, किसी के यहाँ जाना नहीं होता है। तो चलिए इस वाले प्लांट को सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी और जितने भी इसके अंदर के इससे रूट सब थे तो सबको मैंने अच्छे से कट कर दिया है। देखिए इस तरीके से जो थे ये सब, ये जो है इस तरीके के, वो इसमें भी प्लांट ही है देखिए फ्रेंड। तो चलिए कोई बात नहीं, ये अच्छी ग्रोथ बनी रहेगी। और इसको मैंने ऐसे डाला, देखिए थोड़ा मैं घुमा लेती हूँ इस तरफ से ऐसे, तो ये प्लांट की ग्रोथ इसी में देखिए ऐसे आपको दिख रही है कि नहीं अच्छे से पता नहीं। ये देखिए इस तरीके से मैंने डाला और अब मैं क्या करूँगी, बकेट फिल करूँगी। देखिए ऐसे ही मिट्टी से भर दूँगी मैं अच्छे से, जो मिट्टी मैंने इसके लिए बनाया था। और देखिए बकेट खाली भी नहीं रहा, एक से दो प्लांट हो गया। अगर आपके पास पॉट की भी कमी है तो इस तरीके से हेल्प ले सकते हैं आप और अच्छे से चलेगा। तो चलिए फ्रेंड सारा मिट्टी में भर दूंगी फटाफट और फंगिसाइड पानी इसमें डाल दूंगी क्योंकि पानी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो I hope मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। ये रिपोर्टिंग थोड़ा गार्डन भी अस्त व्यस्त है, आज थोड़ा परमानेंट प्लांट पे ही वर्क हो रहा है और वीडियो में जो बना पा रही हूँ आप लोगों को दिखा पा रही हूँ वो दिखा पा रही हूँ।
और जो नहीं दिखा पा रही हूँ तो उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। तो चलिए जल्दी जल्दी इसको मैं मिट्टी फिल कर लूँगी, पानी दे दूँगी। और एक पॉट मेरा खाली हो गया, उसमें मैं लगाने वाली हूँ रोज़ का प्लांट, बोगनविलिया। बहुत सारे प्लांट मैं थोड़ा ख़रीद के ले आई हूँ, पाँच छः प्लांट, तो वो भी आपको जल्द ही मेरी वीडियो आने वाली है, कैसे मैं रिपोर्ट करती हूँ। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा मेरा वीडियो? वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे आप लोगों को। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy gardening, bye friend, thank you.